नया हेयर कट। काफ़ी लोगों को ये वहम है कि स्टूडियो के बिना म्यूजिक नहीं बन सकता। अगर आपके पास स्टूडियो नहीं है आप फिर भी म्यूजिक बना सकते हो। आप पूछोगे कैसे, तो ये वीडियो पूरी देखना क्योंकि आज की वीडियो है स्टूडियो सेटअप के बारे में। What's up everyone, welcome back to the channel. मेरा नाम है हैरी और इस चैनल पर मैं आपके साथ शेयर करता हूँ म्यूज़िक के बारे में कुछ tips and tricks. In fact music भी शेयर करता हूँ और अपना ऑफिशियल म्यूज़िक यानी कि जो मेरी म्यूज़िक videos है वो भी मैं अपलोड करता हूँ। तो ये चैनल है एक ऐसा म्यूज़िक चैनल जिस पे आपको म्यूज़िक तो सुनने को मिलता ही है, साथ ही साथ सीखने को भी मिलता है। काफ़ी लोग मुझे मैसेज करके कहते हैं कि पाजी आपके पास तो म्यूज़िक स्टूडियो है, आप तो अच्छे गाने बना ही सकते हो क्योंकि आपके पास सेटअप है, आपके पास ये सब चीज़ें हैं। बट मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि ये चीज़ें म्यूज़िक बनाने के लिए बिल्कुल ज़रूरी नहीं है, आपको ये चीज़ें नहीं चाहिए। आप एक बहुत बेसिक सा सेटअप बना के भी म्यूज़िक क्रिएट कर सकते हो। अच्छा म्यूज़िक बनाने का ये मतलब नहीं कि आपके पास महंगे इक्विपमेंट्स हों या आपके पास बहुत सारा पैसा हो या आपके पास ऐसा रूम हो, सेटअप हो, ये सब चीज़ें हों। आप एक छोटे से लैपटॉप पे भी किक-ऐस म्यूज़िक बना सकते हो। इनफैक्ट हिप हॉप में बाहर के जो बड़े बड़े प्रोड्यूसर्स हैं आज भी वो लैपटॉप पे प्रोड्यूस कर रहे हैं। सो don't worry, अगर आपके पास एक लैपटॉप ही है इनफ है, आप म्यूज़िक बना सकते हो। बात करेंगे आज तीन सेटअप्स के बारे में। सबसे पहला होगा बहुत ही ज़्यादा बजट फ्रेंडली, सेकंड होगा थोड़ा सा जिसमें हम और चीज़ें ऐड करेंगे, और तीसरा होगा एक फुल ब्लोन प्रॉपर स्टूडियो। बात करेंगे कि आप ये तीनों सेटअप्स किस तरह से बना सकते हो और कौन सा सेटअप आपके लिए अच्छा रहेगा। शुरू करते हैं number one, the budget setup, जिसमें कि बहुत ही कम सामान होगा, हमें ज़्यादा कुछ नहीं चाहिए, कम से कम हमें एक लैपटॉप या एक कंप्यूटर चाहिए। काफ़ी लोग मुझे मैसेज करते हैं कि पाजी एंड्रॉयड पे म्यूजिक बनाना है या आईओएस पे बनाना है, किस तरह से बनाए। ऑनेस्टली मैं रेकमेंड नहीं करूंगा किसी को भी कि फ़ोन पे म्यूजिक बनाओ, because phone is phone. Phone तो फ़ोन करने के लिए भाई, उस पर म्यूजिक क्यों बना रहे हो? किसी के साथ बात करने के लिए वो इक्विपमेंट आपका, वो म्यूजिक बनाने का इक्विपमेंट नहीं है। आप खुद सोचो, अगर फ़ोन पे अच्छा म्यूजिक बन रहा होता तो लोग इतने इतने स्टूडियोज क्यों सेटअप करते, सारी दुनिया फ़ोन पे ही कर लेती। Phone is just phone. Phone पे आप म्यूजिक नहीं कंपोज कर सकते, कर सकते हो बट फिर वो म्यूज़िक नहीं कहलाएगा मेरी ओपिनियन में। वो सिर्फ खाना पूर्ति होगी, बस लूप लगाई एक हल्की सी अपनी उसी में रिकॉर्ड करके वोकल चिपका दी और ऑब्वियसली एक बैड साउंडिंग ट्रैक बन गया। तो बात कर रहे थे पहले सेटअप की। अब मैं पहले सेटअप में आपको ये सजेस्ट करूंगा कि आप एक लैपटॉप लो अरेंज कर लो या किसी फ्रेंड से बोरो कर लो। उसके साथ आपको चाहिए एक हेडफोन्स या ये ईयरफोन्स भी हो सकते हैं। अब हेडफोन्स और ईयरफोन्स में से मैं प्रेफर करूंगा ओवर द ईयर हेडफोन्स, जो कि आपके कान के ऊपर फिट हो जाते हैं, जो कप्स बेसिकली होते हैं हेडफोन्स, वो आप ले सकते हो। वो आपके कान के ऊपर आ जाएंगे तो आपको आइसोलेशन मिल जाएगी, बाहर की साउंड्स आपके कान में नहीं जाएंगी और डिस्ट्रैक्शन नहीं होगा। जो म्यूज़िक आप बना रहे हो वो आपको क्लियर सुनेगा, because जब आप बना रहे होते हो म्यूज़िक आपको बाहर की साउंड नहीं सुननी, आपको जितना हो सके वो क्लियर ऑडियो चाहिए। So over the ear headphones are recommended. मेरे पास भी एप्पल के पुराने ईयरफोन्स हैं, छोटे जो इन द ईयर ईयरफोन्स होते हैं, मैं आज भी उनको यूज़ कर रहा हूँ। इनफैक्ट काफ़ी गाने उस पर मैं मिक्स भी कर लेता हूँ because वो मुझे रेफरेंस के लिए भी हेल्प करते हैं कि अगर you know किसी के पास वैसे ईयरफोन्स है, अगर वो मेरा गाना सुनेगा तो कैसा साउंड करेगा। तो ईयरफोन्स और हेडफोन्स में मिक्स करना एक अच्छी ऑप्शन है। आप हेडफोन्स ले लो, स्टार्टिंग के लिए आपको स्पीकर्स नहीं चाहिए, सो एक लैपटॉप और एक हेडफोन्स में इन्वेस्ट कर सकते हो या आप अरेंज कर सकते हो। ये दोनों चीज़ें आपको बहुत हेल्प करेंगी। अब हेडफोन्स होंगे तो आपको नेचुरली एक अकूस्टिक जो प्रॉपरली ट्रीटेड रूम्स होते हैं उनकी ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी, because headphones में आपको ऑलरेडी जो आपकी साउंड है आपके कान के बहुत नज़दीक है, बाहर की साउंड नहीं आ रही इधर उधर की, तो आपका फोकस ईजिली बन जाता है। I know speakers की बात अलग है, बट स्टार्टिंग के लिए हेडफोन्स आर गुड इनफ। अगर आप अच्छे हेडफोन्स में भी इन्वेस्ट करते हो, सेनहाइजर का ब्रांड देख सकते हो जिसमें कि अच्छे हेडफोन्स आते हैं। ऑडियो टेक्निका एक अच्छा ब्रांड है, मैं खुद ऑडियो टेक्निका यूज़ कर रहा हूँ, बट ऑडियो टेक्निका की जो रेंज मैं सजेस्ट करूँगा वो करीब टेन थाउजेंड के आसपास है। अगर आपका इतना बजट नहीं है तो आप थोड़ा सा कम आ सकते हो, सोनी के देख सकते हो, सेनहाइजर के देख सकते हो, बट हाँ फ्लैट साउंडिंग, जितना अच्छा साउंडिंग ईयरफोन होगा। अब अच्छा साउंडिंग से मेरा ये मतलब नहीं कि बहुत बेस वाले हेडफोन्स हो जिसमें बहुत बेस आती हो। फ्लैट साउंडिंग होने चाहिए, ना ज़्यादा बेस ना ज़्यादा ट्रेबल, सो that आपको जो एक्चुअल म्यूजिक बज रहा है वो आपको सुनाई दे और उसमें किसी तरह की भी कलरिंग ना हो, यानी कि साउंड चेंज ना हो, एक्स्ट्रा बेस ना हो या एक्स्ट्रा ट्रेबल ना हो जो आपका हेडफोन प्रोड्यूस कर रहा है। तो हेडफोन्स लो, फ्लैट साउंडिंग अच्छे हेडफोन्स और उसके साथ एक डिसेंट सा लैपटॉप। जब मैंने शुरू किया था मेरे पास भी एक लैपटॉप था, I think जिसमें चार जी बी रैम थी और एक बेसिक से हेडफोन्स थे। मैं उनको लगा लेता था और अपनी बीट्स बनाता था एकदम निश्चिंत होकर, कोई टेंशन नहीं। ध्यान लगाता था पूरा म्यूजिक बनाने में और ना कि इक्विपमेंट पे। अब अगर आपका सवाल है कि कौन सी कॉन्फ़िगरेशन का लैपटॉप सही रहेगा, तो मुझे पूछो तो मैं तो कहूँगा कम से कम आठ जी बी की रैम होनी चाहिए और आई फाइव से तो ऊपर ही होना चाहिए, आई फाइव से नीचे नहीं होना चाहिए कभी भी, बिकॉज हमें चाहिए processing power. So I five या आई फाइव के ऊपर का चलेगा और उसके साथ अगर आठ जी बी रैम मिल जाए कम से कम तो गुड इनफ। इस सेटअप का एक और फायदा है कि ये पोर्टेबल है, आप इसको कहीं भी ले जा सकते हो। काफ़ी बड़े बड़े प्रोड्यूसर्स मैंने देखा वो भी यही करते हैं, उनके पास एक लैपटॉप होता है, वो स्टूडियो में जाते हैं, वहाँ पे अपना लैपटॉप डॉक में लगाते हैं और सारा जो सिस्टम होता है स्टूडियो का उसको उसके साथ अटैच कर लेते हैं लैपटॉप के साथ, और वो एक बड़ा सा सिस्टम बन जाता है ऑब्वियसली। मतलब उसका ये फ़ायदा है कि वो पोर्टेबल है, उसको आप किसी भी स्टूडियो में ले जा सकते हो, वहाँ पे भी काम कर सकते हो और उसको घर ला के अपने नॉर्मल ईयरफोन्स लगा के वहाँ पे भी काम कर सकते हो। सो बहुत ही ज़्यादा वर्सेटाइल है ये ऑप्शन और बजट फ्रेंडली तो है ही। बात करते हैं सेकंड ऑप्शन की, जो कि फर्स्ट ऑप्शन का थोड़ा सा एडवांस्ड वर्जन है। इसमें आप थोड़ी चीज़ें ऐड कर सकते हो, जैसे कि एक मिडी कंट्रोलर जो कि मैंने आपको लास्ट टाइम भी दिखाया था। ये अकाई का एक पोर्टेबल कीबोर्ड है, एल पी के ट्वेंटी फाइव, बहुत ही हाई क्वालिटी कीबोर्ड है। I think thirty five hundred या फोर थाउजेंड का है, मैंने लास्ट टाइम भी आपको बताया था। आप ये ले सकते हो, लैपटॉप के साथ इसको पेयर कर सकते हो और एक अच्छा पोर्टेबल स्टूडियो सेटअप रेडी कर सकते हो। साथ ही साथ अगर आपका थोड़ा सा बजट और है तो इसमें एक साउंड कार्ड ऐड कर सकते हो।
साउंड कार्ड होता है बेसिकली इतना सा बॉक्स जिसमें कि ऑडियो राउटिंग होती है, जिसमें से ऑडियो पास होके हमारा आएगा और जिसमें कि हम अपने माइक या इंस्ट्रूमेंट्स अटैच कर सकते हैं और रिकॉर्ड कर सकते हैं। इस तरह के साउंड कार्ड में इन्वेस्ट कर सकते हो। मैं सजेस्ट करूंगा एम ऑडियो का इंटरफेस या फिर स्कारलेट का इंटरफेस, जो फोकस राइट रेंज है उनकी, स्कारलेट टू आई फोर या टू आई टू, वो आप ले सकते हो, जो रेड कलर का बॉक्स होता है। मैं भी in fact two I four use कर रहा हूँ। इनमें अपना माइक लगाओ, इंस्ट्रूमेंट लगाओ और रिकॉर्ड कर सकते हो। अब वो जो साउंड कार्ड है उसकी क्वालिटी होगी बेटर, जो ऑडियो उसमें से राउट होके निकलेगा उसकी क्वालिटी बहुत अच्छी होने वाली है। जो हेडफोन्स आप अपने नॉर्मल तरीके से अपने लैपटॉप में प्लग इन करोगे उससे वो साउंड बेटर होगी जो साउंड कार्ड प्रोड्यूस करेगा। ये अगर आप ये ले सकते हो तो आगे जाके भी आपको बहुत ज़्यादा हेल्प होगी, क्योंकि इसी साउंड कार्ड में आप अपने स्पीकर्स भी जोड़ सकते हो जो बाद में आप लोगे, जो बड़े स्पीकर्स, जो कि बात करेंगे नेक्स्ट सेटअप में। म्यूजिक प्रोडक्शन के साथ साथ अगर आप रिकॉर्डिंग भी करना चाहते हो वोकल्स की, तो आप एक माइक ले सकते हो जो कि एक हो सकता है बेसिक सा कंडेंसर माइक्रोफोन या फिर एक डायनामिक माइक्रोफोन, बट मैं सजेस्ट करूंगा आप एक कंडेंसर माइक्रोफोन में इन्वेस्ट करो। स्टार्ट हो जाता है करीब पाँच छः हज़ार रुपये से। यूएसबी कंडेंसर माइक्रोफोन आता है बेहरिंगर का सी वन। उसके ऊपर ऑप्शंस बहुत ज़्यादा हैं, आगे आगे धीरे धीरे बजट जैसे आप बढ़ता जाएगा आप और अच्छे अच्छे माइक्रोफोन्स देख सकते हो, ट्राई कर सकते हो। मैं सजेस्ट करूंगा अगर आप थोड़े से और पैसे इन्वेस्ट करके एक दस या बीस हज़ार के बीच वाला अच्छा कंडेंसर माइक्रोफोन ले लो तो आपका काम बहुत अच्छे से हो सकता है। इनमें कंपनीज जो आती हैं वो है रोड, बेहरिंगर, जो कि अच्छे माइक्स प्रोड्यूस कर रही हैं। सो आपका जो साउंड कार्ड हो गया वो छोटा सा डब्बा, और आपका हो गया एक लैपटॉप, साउंड कार्ड में लगेगा माइक और आपके लगेंगे हेडफोन्स। सारा जो ऑडियो होगा वो राउट होगा through this box into your laptop या फिर कंप्यूटर, और आप अपनी रिकॉर्डिंग कर सकते हो और बना सकते हो कुछ किक एस बीट्स। और अगर घर वाले तंग हो रहे हो तो उठाओ, दूसरे कमरे में ले जाओ। बात करेंगे नंबर तीन, जो कि होगा एक फुल ब्लोन प्रॉपर स्टूडियो, जो कि आप यहाँ पे मेरे पीछे देख रहे हो। इसमें होगी हमारे पास हर वो चीज़ जो हमें चाहिए दिखाने के लिए भी और म्यूजिक बनाने के लिए भी। दिखाने के लिए मैंने इसलिए बोला because obviously ये सब चीज़ें मैंने जैसे शुरू में बताया आपको नहीं चाहिए म्यूजिक बनाने के लिए। हाँ, एक एडिशनल एडवांटेज ज़रूर क्रिएट करती हैं आपके लिए, एक एनवायरनमेंट क्रिएट करती हैं, आपको एक ऐसा कमरा मिल जाता है जो कि एकदम साउंड प्रूफ है, कोई भी उसमें डिस्ट्रैक्शन नहीं है, बाहर की आवाज़ अंदर नहीं, अंदर की आवाज़ बाहर नहीं। और मिक्सिंग मास्टरिंग में ऐसा रूम बहुत हेल्प करता है, I know. But अगर आपके पास एक अच्छे हेडफोन्स हैं आप फिर भी कर सकते हो, don't worry, ये सब चीज़ें लेने की ज़रूरत नहीं है, आप एक बेसिक सेटअप से भी काम कर सकते हो। अब एक प्रॉपर स्टूडियो में क्या-क्या होगा? प्रॉपर स्टूडियो में हमारे पास होगा एक अच्छा कंप्यूटर जिसमें कि आई सेवन लगा हो, मे बी एट्थ और नाइन्थ जनरेशन, I don't know, जो भी लेटेस्ट चल रहा हो। उसके बाद हो सकती है सोलह जी बी की रैम या फिर बत्तीस जी बी की रैम। उसके बाद हो सकता है एक ग्राफिक कार्ड। वैसे म्यूजिक में आपको ग्राफिक कार्ड नहीं चाहिए, बट मैं वीडियोस एडिट करता हूँ तो I have a graphic card. उसके बाद हो सकती है आपके पास एक बड़ी सी हार्ड डिस्क जो कि हो एक एस एस डी या फिर एक हो normal hard drive, maybe one T B, two T B, जितना भी आप अफोर्ड कर सकते हो आप लगा सकते हो। Because music जब आप बनाओगे ऑब्वियसली आपको स्पेस की ज़रूरत पड़ेगी, आपके पास लूप्स होंगी, आपके पास प्लगइन्स होंगे, आपके पास म्यूज़िक की लाइब्रेरीज होंगी, आपके पास वी एस टीज़ की लाइब्रेरीज होंगी, उनके साथ साउंड बैंक्स होंगे, जिसके लिए आपको चाहिए बहुत बड़ी जगह। तो आपको इन्वेस्ट करना चाहिए अच्छी हार्ड ड्राइव्स में। पोर्टेबल हार्ड ड्राइव्स भी ले सकते हो या फिर प्लग इन वाली हार्ड ड्राइव्स जो अंदर ही लगी रहेंगी आपके कंप्यूटर में, आपके सी पी यू यूनिट में, तो वो भी आप ले सकते हो। इसी के साथ जो आपका रूम होगा आप उसको ट्रीटमेंट दे सकते हो, अच्छा सा साउंड प्रूफ कर सकते हो। साउंड प्रूफिंग के लिए काफ़ी ऑप्शंस आते हैं, कुछ लोग फोम यूज़ कर लेते हैं, कुछ लोग कपड़ा यूज़ करते हैं। वो ट्रायंगुलर सी फोम होती है जिसमें ऐसे ट्रायंगल्स बनी होती हैं, ब्लैक कलर की फोम होती है, उसको अकूस्टिक फोम बोलते हैं। उसके अलावा आप लगा सकते हो रॉक वूल, जो कि दो ढाई इंच की इतनी मोटी एक मटीरियल आता है, आप उसको लगा सकते हो कपड़े के अंदर फिलअप करके, फ्रेम बना के उसके अंदर फिल करो, कपड़ा लगाओ, जो कि मैंने किया हुआ है। उससे बहुत ही अच्छा साउंड ट्रीटमेंट हो जाता है, बाहर की आवाज़ अंदर नहीं आती और अंदर की बाहर नहीं जाती और आप जो मर्ज़ी कर सकते हो। उसके बाद हाँ, अगर साउंड प्रूफ कर लिया है, कपड़ा लगा लिया अंदर बहुत ज़्यादा, तो गर्मी भी बहुत होगी, तो एसी लगाना मत भूलना भाई, गर्मियों में पसीने निकल जाएंगे। इसके साथ आप एक बड़ा मिडी कीबोर्ड ले सकते हो जिसमें हो 61 कीज़ या 81 कीज़, आपको हेल्प करेगा प्रोडक्शन में। अब वो बड़ा होगा तो उसको हिलाने की जरूरत नहीं, एक जगह रख दो, वहीं पे आप अपना म्यूजिक प्रोड्यूस कर सकते हो, प्ले कर सकते हो। एंड फाइनली आप ले सकते हो मॉनिटर्स, जो कि आपकी साउंड प्रोड्यूस करेंगे। मॉनिटर्स मैं स्क्रीन को नहीं बोल रहा जो आपका डिस्प्ले होगा, बट the studio monitors जो होंगे, जो ऑडियो प्रोड्यूस करेंगे, जो स्पीकर्स हैं, आप वो ले सकते हो। उनमें जो ऑप्शंस अच्छी हैं वो है के आर के के रॉकेट्स और यामाहा के एच एस एट या एच एस फाइव। मैं एच एस एट यूज़ कर रहा हूँ, बहुत अच्छे फ्लैट साउंडिंग स्पीकर्स हैं। आप के आर के भी ले सकते हो। के आर के में थोड़ा सा बेस ज़्यादा होता है, आप वो ले सकते हो अगर आप हिप हॉप प्रोड्यूसर्स हो। Mostly hip hop producers prefer K R K because उसमें थोड़ी सी बेस ज़्यादा होती है, but I prefer flat sounding speakers because मुझे चाहिए एक्चुअल जो साउंड आ रही है, मुझे किसी तरह का कलर नहीं चाहिए साउंड में, तो I like my speakers to be flat. अब ये वाला स्टूडियो सेटअप थोड़ा सा कॉस्टली हो जाता है because इसमें लगाना पड़ेगा थोड़ा सा पैसा। ऑब्वियसली आपको ये सब चीज़ें चाहिए, आपको एक अच्छा कंप्यूटर चाहिए, आपको एक अच्छा साउंड कार्ड चाहिए, आपको एक अच्छे हेडफोन्स भी चाहिए, आपको एक अच्छा मिडी कीबोर्ड चाहिए, आपको हार्ड ड्राइव्स भी चाहिए स्पेस के लिए, आपका रूम भी ट्रीटेड होना चाहिए जिसमें कि साउंड एको ना हो या रिवर्ब ना आए। तो अगर आप ये नहीं करना चाहते तो आप फर्स्ट या फिर सेकंड वाली ऑप्शन ट्राई कर सकते हो, जिसमें कि कुछ नहीं है, एक बेसिक सा लैपटॉप चाहिए, हेडफोन्स चाहिए and you are good to go. अब जैसे कि मैंने आपको बताया, जब मैंने शुरू किया मेरे पास भी एक लैपटॉप था और हेडफोन्स थे। मैंने करीब दो तीन साल तो ऐसे ही म्यूजिक बनाया उसी लैपटॉप पे। मेरे पास मिडी कीबोर्ड भी नहीं था और मैं जो नॉर्मल कीबोर्ड होता है, जो टाइपिंग वाला, जो कि लैपटॉप के बीच में इनबिल्ट होता है, उसी से मैं अपने म्यूज़िक बनाता था, उसी में से मैं अपना नोट्स को प्ले करता था और पियानोज प्ले करता था। थोड़ा सा मुश्किल होता है but it can be done, dishearten होने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपके पास लैपटॉप है, बेसिक सा कंप्यूटर भी है, चल जाएगा। काम शुरू करो यार, अभी सीखो, दो तीन साल लगाओ, धीरे धीरे चीज़ें बनती जाएंगी, पैसे इकट्ठे करो, चीज़ें खरीदो और अपने स्टूडियो में एडअप करते रहो। बट ये सोच के रुक जाना कि यार मेरे पास स्टूडियो नहीं है, ऐसा सेटअप नहीं है, ये चीज़ नहीं है, वो चीज़ नहीं है, मैं नहीं कर सकता, मेरे पास तो कुछ नहीं, ये गलत है।
कर आप सब कुछ सकते हो, बस इच्छा होनी चाहिए। अगर आपके दिल में इच्छा है तो आप ज़रूर कर सकते हो, आपको ये सब चीज़ें नहीं चाहिए। ये सब चीज़ें तो आप बाद में भी ले सकते हो, बट शुरू करने के लिए आपको सिर्फ उतना ही चाहिए। बाय द वे गाइज, अगर आपके पास एक नॉर्मल सा रूम है, छोटा बड़ा जैसा भी आप जानना चाहते हो उसको आप कैसे साउंड प्रूफिंग कर सकते हो ऑन अ budget, तो मुझे ज़रूर बताना। I will make a video on that. मेरे पास कुछ ऐसे जुगाड़ हैं जो मैं आपको बताऊंगा जिससे आप अपना नॉर्मल सा कमरा भी कुछ हद तक साउंड प्रूफ कर सकते हो। मुझे ज़रूर बताना कमेंट्स में अगर आप वो देखना चाहते हो, उस पर भी मैं एक वीडियो बनाऊंगा। इसी के साथ काफ़ी लोगों ने मुझे मैसेज किया कि पाजी अपना स्टूडियो टूर भी दो कि आपके पास क्या क्या है, आप क्या क्या चीज़ें आपने लगा रखी हैं। मैं एक स्टूडियो टूर की वीडियो भी जल्दी बनाऊंगा। कुछ वीडियोस मेरी लाइंड अप है आने वाले टाइम में, उनके बाद वो वीडियो भी आएगी। धीरे धीरे स्टेप बाय स्टेप सब चीज़ें मिलेंगी। आज की वीडियो थोड़ी डिफरेंट थी, टू द पॉइंट थी। आई होप आपको आज की वीडियो हेल्प करेगी कुछ डिसीजंस लेने में अपने स्टूडियो के लिए, अपने म्यूजिक करियर के लिए, या एज ए म्यूजिक प्रोड्यूसर और एज एन आर्टिस्ट। मुझे कमेंट्स में जरूर बताना कि इन तीन सेटअप्स में से आप कौन से सेटअप के साथ जाना चाहोगे। I would love to know that. और अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी तो LIKE button दबा दो और चैनल को SUBSCRIBE कर लो, बिकॉज अगर आप चैनल SUBSCRIBE करोगे तो आप देख सकते हो मेरी आने वाली वीडियोस भी आपको नोटिफिकेशन आ जाएगी। वो बेल दबाना मत भूलना क्योंकि उसके बिना नोटिफिकेशन नहीं आएगी। अगर आपको आज की वीडियो के बारे में कुछ भी पूछना है, कुछ भी आपके क्वेश्चंस हो तो आप मुझे DM कर सकते हो मेरे Instagram पे। मेरा Instagram है 5iveSkilla, वहां पे जाओ, मुझे फॉलो करो, मुझे मैसेज करो, कुछ भी पूछना चाहते हो I am there. इसी के साथ दोस्तों प्यार बनाए रखो, मेरे चैनल के साथ जुड़े रहो और आने वाली वीडियोस की वेट करो, बिकॉज आने वाले टाइम में बहुत ही बढ़िया कंटेंट आने वाला है। इसी के साथ आज की वीडियो खत्म करते हैं। Thank you so much for watching and I will see you in the next one.